Visualization की शक्ति के बारे में हम सब लोग जानते हैं, लेकिन Visualization को कैसे सही तरीके से यूज करना है और कैसे उससे हम अच्छे रिजल्ट पा सकते हैं, इस चीज के बारे में आज हम बात करेंगे। आज हम जानेंगे BRIAN TRACY के कुछ रूल्स जिसकी मदद से आप किसी भी चीज को मैनिफेस्ट कर सकते हैं और अचीव कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर वन, फ्रीक्वेंसी। यहाँ पर फ्रीक्वेंसी का मतलब ये है कि आप कितनी बार उस चीज की Visualization करते हो। एक दिन में आप दो बार Visualization करते हो, तीन बार Visualization करते हो, या आपको जब भी समय मिलता है उस समय आप उस चीज को विजुअलाइज करते हो। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप बस हर समय विजुअलाइज ही करते रहे। आपको एक नंबर फिक्स करना होगा कि आप रोज सुबह उठकर और रात को सोने से पहले अपने गोल को विजुअलाइज करोगे और उसके बाद अपना काम शुरू करोगे या उसके बाद या उसके बाद रात को सोने जाओगे। तो अब आपको ये डिसाइड करना है कि आपको एक दिन में कितनी बार, कितनी फ्रीक्वेंसी में उसको रिपीट करना है। नंबर टू, टाइमिंग। कितने टाइम के लिए आप अपनी Visualization को होल्ड कर सकते हो, कितने टाइम के लिए आप अपनी Visualization को पकड़ कर रख सकते हो। जितने लंबे समय तक आप उसको पकड़ कर रखोगे उतना अच्छे से आपका सबकॉन्शियस माइंड उस चीज को समझ पाएगा और उस चीज को अपने अंदर पकड़ पाएगा। इसीलिए जितने लंबे समय तक आप इसको कर सकते हैं उतना ही अच्छा है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि शुरुआत में हम में से कोई भी लंबे समय तक इसको नहीं कर पाता है। इसीलिए आपको बार-बार प्रैक्टिस करनी होगी और एक समय ऐसा आएगा जब आप इसको पहले कुछ सेकंड्स तक, फिर कुछ मिनट तक अपने दिमाग में पकड़ कर रख पाएंगे। नंबर थ्री, फीलिंग। अगर आप विजुअलाइज कर रहे हैं लेकिन आप वैसा महसूस करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं या आपको उसको अचीव करने पर कोई खुशी नहीं हो रही है, तो कहीं ना कहीं आपकी Visualization में कोई कमी है। अब यहाँ पर आपको एक चीज और समझनी होगी, जैसे जैसे आप Visualization की प्रैक्टिस करते जाएंगे वैसे वैसे आपका दिमाग उस चीज को फील करना शुरू कर देगा। आपको महसूस होगा कि आपने उस चीज को अचीव कर लिया है और धीरे धीरे आप उस चीज को मैनिफेस्ट करने लगेंगे। नंबर फोर, एक्शंस। Visualization की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि जब भी लोग इसके बारे में सुनते हैं तो कुछ लोग कहते हैं कि ये चीज काम नहीं करती और कुछ लोग कहते हैं कि ये चीज काम करती है। लेकिन जो लोग ये कहते हैं कि ये चीज काम नहीं करती वो ज्यादा फायदे में रहते हैं उन लोगों से जो ये मानते हैं कि ये चीज काम करती है, क्योंकि जो ये मानते हैं कि Visualization काम करती है वो विजुअलाइज तो करते हैं लेकिन अपने गोल को अचीव करने के लिए वो कोई एक्शंस नहीं लेते। Visualization का ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि आप उस चीज को विजुअलाइज कीजिए, इमेजिन कीजिए और फिर बस बैठे रहिए। बहुत से लोगों की ये सबसे बड़ी गलती होती है। अगर आप उस चीज को विजुअलाइज कर रहे हैं तो उस चीज के लिए एक्शंस लीजिए। और एक बात और समझिए, जैसे जैसे आप उस चीज को विजुअलाइज करते रहेंगे वैसे वैसे आपका सबकॉन्शियस माइंड उस चीज को अचीव करने के आइडियाज आपको देता रहेगा। अब आप पर यह डिपेंड करता है आप अपने आइडियाज को कैसे पकड़ते हो और कैसे उनको फॉलो करते हो और कैसे एक्शंस उसके लिए लेते हो। इसलिए इस बात को समझिए कि आपको एक्शंस तो लेने ही पड़ेंगे, चाहे फिर आप पॉजिटिव सोच रहे हो, Visualization कर रहे हो या मेडिटेशन कर रहे हो, कोई भी चीज आपको बैठे बैठे नहीं मिलने वाली। इस वीडियो की समरी ये है कि आपको हर रोज एक नंबर डिसाइड करना है कि आप दो बार Visualization करेंगे या तीन बार Visualization करेंगे। फिर आपको धीरे-धीरे उस Visualization की टाइमिंग को बढ़ाना है। हो सकता है अभी आप कुछ सेकंड्स कर पाए, फिर आपको एक मिनट का टाइम रखना है, फिर आपको दो मिनट का टाइम रखना है। ऐसे धीरे-धीरे आपको अपनी Visualization की टाइमिंग को बढ़ाना है। नंबर थ्री, फील करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप उस चीज़ को फील कर सकते हो, उस चीज़ पर विश्वास कर सकते हो, तभी आप उस चीज़ को अचीव कर सकते हो। जितने अच्छे से आप उसको महसूस करने की कोशिश करोगे, उतनी जल्दी आपका सबकॉन्शियस माइंड उस चीज़ को पकड़ेगा। नंबर फोर, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, आपको एक्शंस लेने पड़ेंगे। आप कितना भी पॉजिटिव सोचो, कितनी भी Visualization करो, लेकिन आप अगर एक्शंस लेने को तैयार नहीं हो तो वो चीज़ खुद आपके पास नहीं आने वाली। आपको एक्शंस लेने पड़ेंगे, इस बात को हमेशा याद रखिए। अगर आपको पॉजिटिव थिंकिंग से और Visualization से रिजल्ट नहीं मिल रहे हैं तो आपको इस चीज़ पर ध्यान देना चाहिए कि आपका सबकॉन्शियस माइंड कहीं आपको कोई आइडिया तो नहीं दे रहा है। उस आइडिया को फॉलो कीजिए, उस आइडिया के लिए एक्शंस लीजिए और फिर आप अपने गोल को अचीव कर लेंगे।